न्यूजीलैंड के सामने श्रृंखला में तीन शून्य से कब्जा करने के बाद भी इस सीरीज के तीन ऐसे खिलाड़ी हैं जिनका परफॉर्मेंस उतना बेहतरीन नहीं आया है। मौके देने के बावजूद भी ये खिलाड़ी मौकों पर चौका नहीं लगा पाए हैं। भला वो बल्ले से रन हो या गेंदबाजी से कुछ खास करामात हो, भारतीय क्रिकेट टीम के पास इन तीनों खिलाड़ियों से बेहतर खिलाड़ी अवेलेबल है जो शायद आने वाले वर्ल्ड कप में इन तीनों खिलाड़ियों की जगह भी ले सकते हैं। ये तीनों खिलाड़ी वो हैं जो आज तीसरे ओडीआई मुकाबले की प्लेइंग 11 में तक शामिल थे, लेकिन वनडे क्रिकेट शायद इन खिलाड़ियों को ज्यादा रास नहीं आ रहा है। आखिर कौन से वो तीन खिलाड़ी हैं, कैसा इन तीन खिलाड़ियों ने इस पूरी श्रृंखला में परफॉर्मेंस किया है, उसके बारे में विस्तार से चर्चा और विश्लेषण करेंगे आपके साथ इस वीडियो में। Cricket In India के चैनल पर आए आप। सबसे पहले भारतीय टीम ने इस श्रृंखला में हैदराबाद जीता, उसके बाद रायपुर और आज इंदौर में भारतीय टीम ने तीन शून्य से श्रृंखला को अपने नाम पर कर लिया है। इस सीरीज में गेंदबाजी में मोहम्मद सिराज, मोहम्मद शमी, कुलदीप यादव जिसे जब भी मौका मिला उस खिलाड़ी ने अच्छा किया, जबकि बल्ले के साथ जरूर चले हैं रोहित शर्मा, इनके बल्ले से भी शतक आ गया है। ईशान किशन का बल्ला चल पड़ा। विराट कोहली हालांकि इस श्रृंखला में शांत रहे, लेकिन श्रीलंका के सामने दो शतक विराट कोहली शानदार फॉर्म को खूब दर्शाते हैं। और साथ ही में उपकप्तान हार्दिक पांड्या के बल्ले के साथ अर्धशतक, गेंद के साथ एक विकेट लेनी दर्शाता है पांड्या की भी खास फॉर्म को। अब तीन नाम रह गए हैं, उन तीनों नामों के ऊपर बारी-बारी से जाएंगे। सबसे पहले बात करेंगे सूर्य कुमार यादव की। सूर्य कुमार यादव के बल्ले का शानदार हल्ला टी ट्वेंटी क्रिकेट में जरूर है, लेकिन वनडे में सूर्य कुमार यादव शायद कुछ अलग ही क्रिकेट खेलते हैं। वनडे क्रिकेट का फॉर्मेट शायद सूर्य कुमार यादव के बल्ले को उतना रास नहीं आ रहा है, क्योंकि सूर्य कुमार यादव को जहां इस पूरी न्यूजीलैंड की सीरीज में लगातार मौके मिले हैं, तो सूर्य कुमार यादव ने उन मौकों पर कुछ खास नहीं किया है। सूर्य कुमार यादव ने दो मुकाबलों में बल्लेबाजी की है, जहां सूर्य कुमार यादव दोनों बार अपनी पारी को बड़े स्कोर पर पहुंचाने में बुरी तरह से असफल रहे हैं। पहले मुकाबले में सूर्य कुमार यादव ने इकतीस रन बनाए, दूसरे मुकाबले में सूर्य की बारी नहीं आई, जबकि तीसरे मुकाबले में सूर्य के बल्ले से चौदह रन निकले। खासकर पहले और तीसरे मुकाबले में सूर्य के पास एक अच्छा समय था एक बड़ी पारी खेलने का, लेकिन इन दो बारियों में सूर्य कुमार यादव सिर्फ पैंतालीस रन जोड़ पाए हैं। और इस समय मिडल ऑर्डर में बल्लेबाजी के लिए भारत के पास श्रेयस अय्यर हैं, जो कहीं ना कहीं काफी शानदार फॉर्म में हैं। हालांकि ये श्रृंखला श्रेयस अय्यर ने पीठ की इंजरी के चलते जरूर मिस की, लेकिन जब श्रेयस अय्यर वापस आएंगे तो शायद सूर्य कुमार यादव को बाहर बैठना पड़े प्लेइंग इलेवन से, क्योंकि श्रेयस अय्यर ने जनवरी दो हज़ार बाईस से भारत के लिए सबसे ज्यादा रन बनाए हैं shubmangill के बाद। इसके बाद लिस्ट में दूसरे नंबर पर नाम आ जाता है ईशान किशन का।
ईशान किशन पारी की शुरुआत करते हुए तो काफी अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं, जहां बांग्लादेश के सामने 10 दिसंबर 2022 को इस खिलाड़ी के बल्ले से शानदार दोहरा शतक आया था। लेकिन इस पूरी श्रृंखला में जहां ईशान किशन को मिडल ऑर्डर में बल्लेबाजी का मौका मिला, तीनों बार ईशान किशन की बल्लेबाजी आई तो इन तीनों बारियों में ईशान किशन ने मात्र 30 रन जोड़े हैं। ईशान किशन पहले मुकाबले में 5 रन बनाकर वापस पवेलियन गए, दूसरे मुकाबले में 8 रन बनाकर नाबाद रहे क्योंकि उस मुकाबले में भारतीय टीम केवल 109 रनों का पीछा कर रही थी, जबकि तीसरे मुकाबले में 24 गेंदें खेली, 17 रन बनाए और उसके बाद अपनी ही गलती के कारण ईशान किशन को रन आउट होकर पवेलियन का रुख करना पड़ा था। तीन मौके मिले मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने के लिए, विकेटकीपर बल्लेबाज के रूप में खेलते हुए, और आज ईशान किशन ने यहां तक तीसरे ओडीआई मुकाबले में बल्ले के साथ कम रन बनाए। उसके बाद विकेट कीपिंग में भी ईशान किशन ने कुछ जगह पर भारतीय टीम को ज्यादा इंप्रेस नहीं किया। तीन मुकाबलों में 30 रन बनाने बताता है कि शायद आप ईशान किशन की जगह मिडिल ऑर्डर में केएल राहुल को मौका देंगे। जरूर इन दिनों केएल राहुल अपनी शादी की व्यवस्था के चलते नहीं खेले हैं, लेकिन जब वो वापसी करेंगे तो मिडिल ऑर्डर में शायद केएल राहुल को एक्सपीरियंस के चलते पहले प्राथमिकता दी जाए। इसके बाद लिस्ट में तीसरे नंबर पर नाम आता है उमरान मलिक का। हालांकि उमरान मलिक विकेट्स लेने में सक्षम हो रहे हैं, लेकिन जिस तरह से उमरान के सामने बाकी कंपटीशन है खिलाड़ियों का, बाकी खिलाड़ी बहुत शानदार परफॉर्म कर रहे हैं। आज के मुकाबले में उमरान मलिक ने 7 ओवर में 52 रन दिए, जहां उन्हें एक सफलता मिली। इस सीरीज के पहले दो मुकाबलों में उन्हें खेलने का मौका नहीं मिला था, लेकिन अगर आप उमरान मलिक के सामने बाकी तेज गेंदबाजों को देखें, मोहम्मद सिराज ने पहले मुकाबले में कहर बरपाया, जहां भारत को वापसी का मौका दिलवाया था मिशेल सैंटनर का विकेट लेके। दूसरे मुकाबले में मोहम्मद शमी ने गेंद के साथ बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया, तो तीसरे मुकाबले में शार्दुल ठाकुर का स्पेल तो आपको पता ही है, तो शार्दुल ठाकुर ने आकर बीच के ओवर्स में पूरे न्यूजीलैंड के मिडल ऑर्डर को अस्त व्यस्त करके रख दिया। भला उसके अंदर कप्तान टॉम लैथम और ग्लेन फिलिप्स का बड़ा विकेट हो, यहां तक कि शार्दुल ठाकुर बल्ले के साथ भी खूब रन बनाते हैं। तो ऐसे में उमरान मलिक का विकेट टेकिंग स्किल होने के साथ भी शायद मुश्किल हो उमरान मलिक के लिए वनडे इंटरनेशनल की प्लेइंग 11 में एक पक्की जगह बनाना। और जब जसप्रीत बुमराह वापसी करेंगे तो और सवाल उठ जाएंगे कि आप अपनी स्क्वाड में कौन से सीमित 3 से 4 तेज गेंदबाजों को शामिल करेंगे। तो आखिर ये वो तीन नाम हैं, सूर्यकुमार यादव, ईशान किशन और उमरान मलिक, जिन तीन खिलाड़ियों का भारत की न्यूजीलैंड की सीरीज जीतने के बाद भी भारत की प्लेइंग 11 से और आने वाले समय में शायद भारत की वर्ल्ड कप की मुख्य स्क्वाड या प्लेइंग 11 से भी पत्ता कट सकता है, क्योंकि इन खिलाड़ियों ने अपने मौकों पर अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया या फिर उमरान मलिक के केस में बाकी खिलाड़ी उनके मुकाबले काफी अच्छा परफॉर्म करते जा रहे हैं। क्या कुछ आपका कहना है इस विषय में, दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में, और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।